Hello guys, I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के सेशन में बात करेंगे यूपी पॉलिटेक्निक काउंसलिंग जो 2022 हो रही है उसमें फर्स्ट राउंड में कितनी रैंक होनी चाहिए कि आपको एक शानदार गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, आपकी सेकंड राउंड में कितनी रैंक होनी चाहिए कि आपको एक शानदार गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, या थर्ड राउंड में कितनी अच्छी रैंक होनी चाहिए कि आपको एक शानदार गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। और जिन स्टूडेंट्स की पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार रैंक है उनको क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिलने मिलेगा या मिलने के चांसेज हैं या वो किस राउंड में मिलेगा, इसके बारे में भी टोटली डिस्कस करेंगे। और एक काम आपको ऐसा करना है जिसको कर लेंगे तो बिल्कुल भी आपको सरकारी कॉलेज हाथ से नहीं निकलेगा, आपको हंड्रेड परसेंट सरकारी कॉलेज इस बार आपको यूपी पॉलिटेक्निक देकर जाएगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। ऐसी इंपॉर्टेंट हर एक अपडेट के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखिए, आपको आने वाले टाइम में बहुत ही बेनिफिट होगा। हर एक अपडेट विथ लाइव सेशन आपका सॉल्व किया जाता है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए अपनी शुरुआत करते हैं वीडियो की। जैसे कि आपका फर्स्ट राउंड काउंसलिंग कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आना बाकी है, ठीक है। तो जैसे ही सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा तो बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो विलिंगनेस होगी वो फ्लॉट होगी, क्योंकि फर्स्ट राउंड में उन्हें मन पसंदीदा कॉलेज नहीं मिल पाता। और मैं पर्सनल रिकमेंड करूंगा जिन स्टूडेंट्स को कि फर्स्ट राउंड में आपके मन पसंदीदा कॉलेज नहीं है वो बेझिझक बेझिझक फ्लॉट कर दीजिएगा, क्योंकि आपके सेकंड और थर्ड राउंड से एक शानदार और अच्छे कॉलेजेस के कट ऑफ थोड़ा लो हो जाते हैं और आपकी रैंक से मैच करते रहते हैं और आपको एक शानदार कॉलेज देकर जाते हैं। लेकिन हमारे वीडियो का पर्पज़ ये नहीं है कि आपको किस राउंड में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, फ्लॉट करना चाहिए, फ्रीज करना चाहिए। मेरे इस वीडियो का पर्पज़ है कि फर्स्ट राउंड में कितनी रैंक होनी चाहिए कि आप काउंसलिंग में कॉलेज मिल ही जाए और आपको काउंसलिंग कराना ही चाहिए। जैसा कि आपने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग ऑलरेडी डन कर चुके हैं, ठीक है। तो उन्हें ऑलरेडी बेसब्री से इंतज़ार होगा कि क्या मुझे फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिल जाएगा या नहीं मिल पाएगा। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस बार जिन स्टूडेंट्स के रैंक कार्ड पर लिख रहा होगा क्वालिफाइड, ठीक है, जिन स्टूडेंट्स के रैंक कार्ड पर लिख रहा होगा क्वालिफाइड, वो स्टूडेंट्स इस बार काउंसलिंग के लिए एलिजिबल थे। मतलब इस बार बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हैं, जिन पर क्वालिफाइड लिख रहा है, ठीक है। बात को गहराई से समझेंगे तो बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि फर्स्ट राउंड में कितने नंबर वालों को कॉलेज मिलेगा। इस बार का क्या ड्रामा था कि आप लोगों को लगभग दो लाख स्टूडेंट्स हर बार अप्लाई करते हैं, जिसमें से लगभग सेवेंटी फोर थाउजेंड स्टूडेंट्स डिसक्वालीफाइड हो गए। मतलब वो डिसक्वालीफाइड हो गए कहाँ से, पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम से। सॉरी, चौहत्तर के जो चौहत्तर हज़ार स्टूडेंट्स थे वो क्या हो गए कि कॉलेज जो पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम था वही छोड़ दिया उन्होंने, ठीक है। बात को समझिएगा गहराई से, जो भी स्टूडेंट्स को नहीं समझ में आ रहा समझिए।
देखिए लगभग चौहत्तर हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे हैं, लगभग चौहत्तर हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे थे जो आपके काउंस मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम को ही नहीं दिए, और लगभग चौवन हज़ार स्टूडेंट्स ऐसे थे जो डिसक्वालीफाइड हो गए, और लेट काउंसलिंग की वजह से लगभग बीस हज़ार स्टूडेंट्स अपनी काउंसलिंग को छोड़ दिए। तो जो आपके कट ऑफ का वेरिएशन था वो लगभग फिफ्टी परसेंट हो गया। लगभग फिफ्टी परसेंट नहीं तो फोर्टी परसेंट में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मतलब जहाँ पर आपको जिस कॉलेज में दो सौ नंबर पर सिलेक्शन मिल रहा था वो कॉलेज पर सिलेक्शन आपको इस समय आप एक सौ साठ के नंबर पर ही मिल जा रहा है। ठीक है, इस बात का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि आपको फर्स्ट राउंड में कितनी ईजिली आपको कॉलेज मिल जाएगा। इस बात को समझ गए कि इस बार हंड्रेड परसेंट सबको सरकारी कॉलेज मिलेगा, हंड्रेड परसेंट सबको सरकारी कॉलेज हाथ से नहीं जाएगा, बिल्कुल मिलेगा। ठीक है, अब मैं काम भी बताऊंगा कि क्या करना है कि आपको सरकारी कॉलेज पूरा मिल जाएगा। परेशान ना होइए, वीडियो के अंत तक बने रहिए। जिन स्टूडेंट्स के लगभग दस हज़ार या पंद्रह हज़ार हैं वो टॉप टेन के कॉलेज को पाएंगे और वो तीसरे राउंड में ही पा जाएंगे। जिन स्टूडेंट्स के दस से पंद्रह हज़ार के बीच में, लेकिन शुरू से लेकर पंद्रह हज़ार तक है। ठीक है, इस बात को समझ गए आप लोग। तो उन्हें फर्स्ट राउंड या मिले में, फर्स्ट राउंड में मिले आपका, या थर्ड राउंड में मिले या सेकंड राउंड में मिले, उन्हें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इन उन स्टूडेंट्स की बात करते हैं जो पंद्रह हज़ार से लेकर पचास हज़ार के बीच में लगभग आते हैं, तो उन्हें क्या सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड या फर्स्ट राउंड में मिलेगा कॉलेज? बिल्कुल सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज बिल्कुल मिलना स्टार्ट हो जाता है और थर्ड राउंड से बिल्कुल एक शानदार कॉलेज मिलना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन मैं पर्सनल रिकमेंड करूंगा जिन स्टूडेंट्स की चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार रैंक है, वो अब अपनी जो सीट को लेंगे वो फोर्थ राउंड में लेंगे। फोर्थ राउंड में क्या होगा, उन्हें एक अच्छा कॉलेज मिलने के चांसेज हो गए हो जाएंगे। तो जिन स्टूडेंट्स के लगभग फर्स्ट राउंड में चांसेज हैं वो लगभग दस हज़ार के अंदर के स्टूडेंट्स को फर्स्ट राउंड में कॉलेज दे दिया जाता है। ठीक है, दस हज़ार के अंदर में। और सेकंड राउंड वालों को लगभग पच्चीस हज़ार के ऊपर स्टूडेंट्स जो होते हैं और वो एक नॉर्मल कॉलेज को अगर फिल किए होते हैं तो सेकंड राउंड में उन्हें कॉलेज मिलना शुरू हो जाता है। और थर्ड राउंड का जो क्राइटेरिया होता है, लगभग पैंतीस हज़ार के प्लस जो स्टूडेंट होते हैं उन्हें कॉलेज थर्ड राउंड में मिलना शुरू हो जाता है और उन्हें शायद सेकेंड राउंड में भी मिल सकता है जिन स्टूडेंट्स के पैंतीस हज़ार रैंक है। लेकिन जिन स्टूडेंट्स के पैंतीस हज़ार से ऊपर हैं, लगभग साठ सत्तर हज़ार हैं, उन स्टूडेंट्स को क्या है कि थर्ड के बाद से fourth round, fifth round, sixth round तक इंतज़ार करना है। आपको क्या काम करना है मैं वो बता रहा हूँ कि आपको फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग अटेम्प्ट करा लेनी है। अगर आपने फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग नहीं कराई है तो आप करा लीजिए, या सेकंड राउंड से आप पार्टिसिपेट करिए। ठीक है, और आपको तब तक काउंसलिंग करानी है जब तक सिक्स्थ या एट्थ राउंड ना आ जाए। मतलब एट्थ राउंड या सिक्स्थ राउंड तक आपको काउंसलिंग करानी है, जिससे आपको बिल्कुल भी कोई दिक्कत ना आएगी, आपको कॉलेज मिल जाएगा। जिन स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा रैंक है, लगभग एक लाख तक रैंक है, उन स्टूडेंट्स को भी बिल्कुल कॉलेज मिलने के चांसेज हो जाते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड और थर्ड राउंड के कॉलेज के रैंक के बारे में मैंने बता दिया कि फर्स्ट राउंड वाले बिल्कुल आपको थर्ड राउंड में रिजल्ट को फाइनल करना है। आपको कॉलेज तो फर्स्ट राउंड से ही मिलना शुरू हो जाएगा, लेकिन जो सीट को फाइनल करनी है वो लगभग थर्ड सेकेंड राउंड में या थर्ड राउंड में फाइनल करनी है, जब आपको एक अच्छा कॉलेज मिल जाए। और उन स्टूडेंट्स के बारे में भी बताया जिनको बहुत ज़्यादा रैंक है, उन्हें क्या करना है कि मैक्सिमम सरकारी कॉलेज भरने हैं। मतलब मैक्सिमम के मतलब साठ कॉलेज, सत्तर कॉलेज, अस्सी कॉलेज, कुछ भी भरिए, क्योंकि आपकी साठ हज़ार के अगर पचास हज़ार के आसपास रैंक है तो इस आपको पचास साठ कॉलेज फिल करना पड़ेगा, बिल्कुल आपको कॉलेज मिल जाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.